मोहम्मद सिराज को लग गई है चोट और अब खतरा जो है वो एशिया कप और वर्ल्ड कप पर मंडरा रहा है। स्वागत है आप सभी का Sports Fact में और मैं हूं आपका अपना Dvivyanshu Jaiswal. इंडिया और वेस्टइंडीज के बीच पहला ओडीआई मैच आज खेला जाना है। अब ये सीरीज जो है वो एशिया कप से पहले अगर देखी जाए तो आखिरी वनडे सीरीज है जहां पर भारत को अपनी तैयारियां करने का पूरा मौका मिल रहा है, पर तैयारियां करने में एक अड़चन आ गई है। दरअसल मोहम्मद सिराज जो टीम इंडिया के एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं, चाहे वो बात करें ओडीआई की, टी ट्वेंटी की या टेस्ट की, उन्हें लग गई है चोट और इसीलिए वो भारत वापस आ गए हैं अचानक। यानी कि आज पहला वनडे था और आज ही के दिन बीसीसीआई ने एक अपडेट जारी किया जहां पर कहा कि भाई मोहम्मद सिराज की जो टखना यानी कि एड़ी जो है उसमें सूजन आ गई है, जिसके तहत एहतियातन तौर पर उन्हें भारत वापस भेज दिया गया है और मेडिकल टीम उनकी निगरानी कर रही है। अब सवाल ये बनता है कि यार अगर मोहम्मद सिराज इतने चोटिल हैं तो क्या एशिया कप में उनका खेलना मुश्किल है? क्योंकि एशिया कप शुरू हो रहा है 30 अगस्त से और आज है 27 जुलाई, यानी कि लगभग एक महीने का समय टीम इंडिया के पास है एशिया कप की तैयारियां करने का। अब उसमें अगर मोहम्मद सिराज जैसा गेंदबाज अगर चोटिल हो जाए तो परेशानियां बढ़ना तो लाजमी सी बात है। मोहम्मद शमी ठीक है आपके रेस्ट पर हैं और वो वापस आ जाएंगे, बट सिराज जिस तरह के फॉर्म में है, चाहे बात करें वनडे की चाहे बात करें टेस्ट की, अभी अभी उन्होंने सेकेंड टेस्ट मैच में अपना पहला मैन ऑफ द मैच जीता है टेस्ट फॉर्मेट का। तो अगर सिराज पर ये जो मुसीबत आन पड़ी है, क्या इसका सॉल्यूशन ये है कि भाई उन्हें अभी रेस्ट किया जाए? और क्या एक महीने का रेस्ट क्या उनके लिए सही रहेगा? क्या उसके बाद वो अच्छे से रिकवर कर पाएंगे? हालांकि बीसीसीआई ने इसे सीरियस इंजरी नहीं बताया, सिर्फ कहा कि सोर एंकल है, यानी कि एड़ी में जो है वो सूजन आ गई है, जिसके तहत एहतियातन तौर पर उन्हें भारत वापस भेज दिया गया है और मेडिकल टीम उनकी निगरानी कर रही है। तो ये देखना होगा कि सिराज की चोट कहीं ज़्यादा सीरियस तो नहीं, क्योंकि एशिया कप 2023 एक इंपॉर्टेंट असाइनमेंट है टीम इंडिया के लिए, फिर वर्ल्ड कप आ रहा है तो वर्ल्ड कप के लिए तैयारी अगर करनी है तो एशिया कप अच्छा करना पड़ेगा और वहाँ पर पूरी जो फुल स्ट्रेंथ टीम होती है उसे उतारना पड़ेगा। अब उसके लिए प्लेयर्स का फिट होना ज़रूरी है, पर मोहम्मद सिराज को एंड टाइम पर चोट लग गई है, जिसके चलते वेस्टइंडीज़ के खिलाफ जो ODI सीरीज़ है उसके शुरू होने से ठीक पहले बीसीसीआई ने उन्हें घर वापस भेजने का निर्णय लिया। अब ये देखना होगा कि सिराज जल्दी से जल्द लौटते हैं या नहीं, और अगर नहीं आते हैं यानी कि एशिया कप अगर नहीं खेलते हैं तो क्या वर्ल्ड कप पर भी खतरा है? और अगर एशिया कप मान लीजिए नहीं खेलते हैं तो उनका रिप्लेसमेंट कौन होगा, क्योंकि बुमराह अभी भी फिट नहीं है, अभी भी उनका खेलना कंफर्म नहीं है। तो अगर सिराज भी चोटिल हो जाएंगे तो सिर्फ शामी बचेंगे हमारे पास बॉलिंग अटैक में, बाकी उनके अलावा ऐसा कोई भी गेंदबाज नहीं है जो विकेट निकाल कर दे या फिर जो सिराज और बुमराह की कमी पूरी कर सके। अब आपकी इस बारे में क्या राय है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।